देश में 25 राज्यों के 341 ब्लॉक में मनरेगा के तहत चल रहा काम केंद्र सरकार के रडार पर है। क्यों रडार पर है? क्योंकि वहां ये उम्मीद, ये आशंका जताई गई है कि मनरेगा के तहत जो काम हुआ है वो कम है, जबकि उस पर जो खर्च हुआ है वो ज़्यादा है। इसको देखते हुए केंद्र सरकार ने उन सभी ब्लॉक्स का काम ऑडिट करना शुरू कर दिया है। ऑडिटिंग के लिए कई टीमें पंचायत के स्तर तक जा रही हैं और पता किया जा रहा है कि ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत हुए काम में किसी तरीके की धांधली तो नहीं हुई है। सर, समीक्षा क्यों कर रही है सरकार, इसके पीछे का मकसद क्या है?
मनरेगा के बजट में कटौती की संभावना बनती दिखाई दे रही है। जो तैयारियां हमें दिखाई दे रही हैं उस हिसाब से सरकारें समझने की कोशिश कर रही है कि कोविड का लॉकडाउन खत्म होने के बाद, बाजार दोबारा खुल जाने के बाद भी मनरेगा में में नौकरियों की मांग कम क्यों नहीं हो रही है। दो हज़ार इक्कीस बाईस में मनरेगा पर करीब अट्ठानवे हज़ार करोड़ रुपए खर्च हुए थे। अभी का जो आंकड़ा है उस हिसाब से अभी तक इस पर करीब साठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं और पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की और मांग सरकार से की गई है, बजट के तौर पर की गई है। मनरेगा सरकार के बजट पर बड़ा दबाव है, तो ये सारी जांच पड़तालें जानने की कोशिश की जा रही है कि मनरेगा के काम ज़मीन पर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं और उसे कैसे बदला जा सके। संकेत शायद ये है कि इस बार मनरेगा के बजट में कोई बड़ी बढ़ोतरी नहीं दिखाई देगी अगर कटौती ना भी हो। और इस जांच रिपोर्ट की या इस पड़ताल की रिपोर्ट जो सामने आएगी उससे शायद कुछ और जानकारियां मिलेंगी जो इस स्कीम के पुनर्गठन की तरफ सरकार को प्रेरित करेंगी।
बिल्कुल, तो वित्त मंत्री आपको ये तर्क देती दिख सकती हैं बजट के भाषण में कि इस बार मनरेगा का बजट इसलिए घटाया गया है क्योंकि हमने समीक्षा की और ये पाया कि बहुत सारी लीकेजेस थी, उनको दूर कर दिया गया है, तो काम उतना ही मिलेगा, पैसा कम लगेगा।